Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Raj digital M P में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने photoshop में कोई भी photoshop से आप passport photo किस प्रकार से तैयार कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखते रहिए और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमने इस चैनल में आपको मैं वीडियो एडिटिंग से संबंधित और photoshop से संबंधित, एल्बम डिज़ाइनिंग से संबंधित सारी जानकारी दूंगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए Raj Digital MP को। और चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं कि किस प्रकार से आप photoshop में passport photo तैयार कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले अपने photoshop को ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद हमें यहाँ पर एक नया फ़ोटोग्राफ लेना होगा। तो यहाँ पर मैं अपनी ही फ़ोटोग्राफ ले लेता हूँ और मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से हम अपनी फ़ोटो का passport photo तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर कीबोर्ड में सी प्रेस करना है, यानी कि कूल क्रॉप टूल लेना है। तो क्रॉप टूल लेने के लिए हमें यहाँ पर टूल बार में photoshop में ये थर्ड फोर्थ नंबर पर जो टूल है क्रॉप टूल है, इसका शॉर्टकट सी है। आप सी सी बटन दबा कर के भी इस टूल को ले सकते हैं। तो जैसे ही हम सी बटन दबाएंगे तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो विड्थ हमें यहाँ पर रखना है अपनी फ़ोटो का, वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना फ़ोटो का वन पॉइंट वन इंच विड्थ रख लेता हूँ और हाइट रख लेता हूँ वन पॉइंट फाइव इंच और रेजुलेशन रख लेते हैं थ्री हंड्रेड। तो इस प्रकार से हम अपनी passport photo को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ से हम इसको पकड़ के ड्रैग करेंगे और जितने भी हमें फ़ोटो का पोर्शन चाहिए उस फ़ोटो को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं और इस तरीके से हम सेलेक्ट करके इंटर बटन जैसे ही दबाएंगे तो ये फ़ोटो जो है क्रॉप हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो इस ये फ़ोटोग्राफ है तो इसमें एक कंधा फिक्स दिख रहा है और यहाँ पर हमें ये थोड़ा सा खाली जगह दिख रही है। तो हम इसको मिलाने के लिए अपनी लेयर को डबल क्लिक करेंगे। यदि आपके में इस प्रकार का लेयर का ऑप्शन ना खुला हो तो आप इसको खोलने के लिए यहाँ पर विंडो में जाएंगे और एफ सेवन दबाएंगे या शॉर्टकट की, या फिर इस लेयर पर क्लिक करके आप अपनी फ़ोटो का लेयर को खोल सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लॉक डला हुआ है। तो इस लॉक को अनलॉक करने के लिए इस पर डबल क्लिक करेंगे और ओके बटन दबाएंगे और दोबारा से कंट्रोल टी करेंगे और इस तरीके से हम अपनी passport photo को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये फ़ोटो काफ़ी अच्छी तरीके से एडजस्ट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर इस फ़ोटो में एक छोटी सी बॉर्डर डालेंगे। बॉर्डर डालने के लिए हम यहाँ पर ये रेक्टेंगल मार्क टूल है, इस टूल को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम अपनी पूरी फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से। और हम यहाँ पर इसमें बॉर्डर देंगे। बॉर्डर देने के लिए हम सिंपली कीबोर्ड में शॉर्टकट की है आल्ट ई एस, या फिर एडिट में जा कर के आप यहाँ पर स्ट्रोक पर क्लिक करके इस प्रकार का स्ट्रोक का ऑप्शन खोल सकते हैं। यहाँ पर हम अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो विड्थ है वो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर छः पिक्सल सेलेक्ट कर रहा हूँ। कलर हम अक्सर ब्लैक ही रखेंगे, या आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ से दूसरा चेंज कर सकते हैं, किंतु मैं ब्लैक ही रख रहा हूँ। और यहाँ पर हम ओके करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर फ़ोटो के चारों ओर जो है एक छोटी सी ब्लैक कलर की जो है बॉर्डर डल चुकी है। तो हम अब ये फ़ोटो हमारी कम्प्लीटली रेडी हो चुकी है। अब हम इसको कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल एक्स से कट करेंगे। तो आप अपने photoshop में थोड़ा सा आप शॉर्टकट की का विशेष करके ध्यान रखेंगे। कंट्रोल एन से हम नया पेज लेंगे। यहाँ पर विड्थ में हम फोर इंच करेंगे और हाइट छः इंच रखेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि चार बाई छः के पासपोर्ट फोटोग्राफ के जो पेपर आते हैं उसमें मैं आपको अपनी फ़ोटो का passport photo बनाना सिखा रहा हूँ। तो हम इस फ़ोटो के यहाँ पर पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we का यूज़ करेंगे और कंट्रोल आल्ट की बटन दबा करके अपने माउस की सहायता से इस प्रकार से ड्रैग करेंगे। ड्रैग करने से इसकी दूसरी कॉपी जो है बन करके तैयार हो जाएगी। अब हम दोबारा से उसी फ़ोटो को कंट्रोल आल्ट और माउस की बटन से दबा करके इसको हम ड्रैग कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने एक ही फ़ोटो के एक ही आकार के तीन फ़ोटोग्राफ्स तैयार कर लिए हैं। अब हम कंट्रोल और ई प्रेस करके ही इन लेयर को, तीनों अलग अलग लेयर है जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, तीनों अलग अलग लेयर हैं। तो तीनों को मर्ज करने के लिए यानी कि तीनों को एक ही में जोड़ने के लिए कंट्रोल ई करेंगे। तो इस तरीके से हम एक ही लेयर में तीनों फ़ोटो को ऐड कर सकते हैं। और दोबारा से कंट्रोल आल्ट और माउस की बटन से इसको ड्रैग ड्रैग करके नीचे खींचेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये छः फ़ोटोज़ हो चुकी हैं। दोबारा से ड्रैग करेंगे और नौ फोटो बन चुकी है। दोबारा से हम इसको पकड़ के खींचेंगे तो आप नीचे देख सकते हैं कि अब हमारे पास जगह नहीं बची हुई है। तो हम क्या करेंगे, इसको कंट्रोल टी करेंगे और इसको घुमा देंगे कुछ इस तरीके से। आप अच्छे से घुमा लीजिए, मैं आपको बताने के लिए थोड़ा जल्दी में प्रॉपरली नहीं घुमा पा रहा हूँ। आप इस तरीके से घुमा करके एडजस्ट कर लीजिए।
और एंटर दबा दीजिए। अब इस फ़ोटो को दोबारा से आप कंट्रोल और आल्ट की मदद से ड्रैग करके नीचे की तरफ खींच लीजिए, ये सॉरी राइट की लेफ़्ट की तरफ खींच लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से यहाँ पर हमने ग्यारह फ़ोटोज़ बहुत ही सुंदर तरीके से बना लिए हैं। इस तरीके से हम passport photo को बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल में वीडियो एडिटिंग, एल्बम डिज़ाइनिंग से संबंधित सारी जानकारी दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।